नमस्कार दोस्तों, वो कहते हैं ना, उसके हाल पूछने भर से आ जाती थी चेहरे पर रौनक, उसके हाल पूछने भर से आ जाती थी चेहरे पर रौनक, और वो पगली समझ बैठी कि बीमार गालिब का हाल अच्छा है। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है। मैं प्रदीप कुमार दोबारा प्यारे बच्चों, आज मौलिक अधिकार का जो तीसरा वीडियो है, इसके बाद आपको मौलिक अधिकार में कोई दिक्कत नहीं आएगी। बड़े से बड़ा एग्जाम दे देना, मौलिक अधिकार 12 से लेकर 35 तक आपकी टिप्स पर रहेंगे। प्यारे बच्चों, मौलिक अधिकार आज है ना, ये लास्ट पार्ट रहेगा इसका, Fundamental Rights का। जय माँ सरस्वती का नाम लेके कोई भी चीज़ की शुरुआत कीजिए। तो मौलिक अधिकार की आज ये लास्ट वीडियो रहेगी। पहले दो वीडियो आपको देखना जरूरी है। हमने बताया था प्यारे बच्चों, मौलिक अधिकार है ना 12 से लेकर 35 तक है। किस देश से लिए थे? अमेरिका से लिए थे। संविधान के भाग किस में है? भाग 3 में है। और भाग 3 को संविधान का क्या कहा जाता है? मैग्ना कार्टा, मैग्ना कार्टा कहा जाता है। अब यहाँ से क्वेश्चन आता है, आर्टिकल 12 और 13 मैंने बताए थे, राज्य के मौलिक अधिकारों की बात थी। फिर हमने समानता का अधिकार पढ़ा। किसका अधिकार पढ़ा? समानता का अधिकार पढ़ा। 14 से लेकर 18 तक किसका अधिकार पढ़ा? समानता का अधिकार पढ़ा। किसका अधिकार पढ़ा? समानता का अधिकार पढ़ा। फिर हमने किसका अधिकार पढ़ा? शोषण के विरुद्ध अधिकार पढ़ा, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार पढ़ा। तो ये अलग-अलग प्रकार के मौलिक अधिकार मैंने स्टार्टिंग में बताया था। मौलिक अधिकार पहले कितने होते थे प्यारे बच्चों? मौलिक अधिकार ना पहले 7 होते थे। फिर 44वें संविधान संशोधन द्वारा 1978 में ना संपत्ति का अधिकार है उसको कानूनी अधिकार बना दिया गया आर्टिकल 301 के तहत। आज हमने ना प्यारे बच्चों कितने मौलिक अधिकार, 4 मौलिक अधिकार हमने पढ़ लिए थे। लास्ट धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार पढ़ा था। आज हमारा सबसे इंपॉर्टेंट है जो मौलिक अधिकार है, हम सबसे पहले संस्कृति और शिक्षा का अधिकार पढ़ेंगे। किसका अधिकार पढ़ेंगे? संस्कृति और शिक्षा का अधिकार पढ़ेंगे। संस्कृति और शिक्षा का अधिकार पढ़ेंगे। संस्कृति और शिक्षा का, शिक्षा का अधिकार पढ़ेंगे। I mean to से प्यारे बच्चों, कल्चर एंड एजुकेशन जो हम राइट्स पढ़ेंगे, फंडा culture and education fundamental rights पढ़ेंगे। इसका वर्णन आर्टिकल 29 और किस में रहेगा? 30 में रहेगा। संस्कृति का व शिक्षा का अधिकार, ये प्यारे बच्चों 21 ए नहीं है, वो 6 से लेकर 14 वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क व अनिवार्य शिक्षा, वो 86वें संविधान संशोधन द्वारा 2000 में अटल जी के टाइम में जोड़ा गया, वो चीज अलग है। तो ये क्या रहेगा? संस्कृति का व शिक्षा का अधिकार। आर्टिकल 29 कहता है आप है ना, कोई भी व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति है ना, वो अपनी, अपना धर्म, अपना धर्म, अपना धर्म व संस्कृति बनाए रख सकता है, संस्कृति को बनाए रखने का अधिकार है, बनाए रखने का, बनाए रखने का क्या रहेगा, अधिकार रहेगा। किसका अधिकार रहेगा? कोई भी व्यक्ति अपना धर्म व संस्कृति को बनाए रखने का उसके पास क्या रहेगा, अधिकार रहेगा। यानी है ना, कोई भी व्यक्ति है ना, वो उसका कोई भी कल्चर है, ठीक है, तो सरकार उसे फोर्स नहीं करेगी कि वो उस कल्चर को वो बदल सकता है। या कोई व्यक्ति हिंदू है तो सरकार नहीं कहेगी तू मुसलमान बन जा, मुसलमान को कहेगी सिख बन जा, क्योंकि राज्य का कोई अपना धर्म है नहीं है। तो कोई व्यक्ति अपनी संस्कृति, अपना कल्चर है, जैसे सिख किरपान रखते तो उनको रोका नहीं जाएगा, पगड़ी रखते तो उनको रोका नहीं जाएगा। कोई भी व्यक्ति अपना धर्म व संस्कृति को बनाए रख सकता है, उसको बढ़ावा दे सकता है। ये पेपर में आया था। और राज्य सरकार धर्म के नाम पर शिक्षण संस्थान में एडमिशन लेने से मना नहीं करेगी। आर्टिकल तीस कहता है राज्य सरकार या राज्य सरकार द्वारा, राज्य सरकार द्वारा द्वारा संचालित संचालित किसी भी किसी भी शिक्षण संस्थान में, किसी भी किसी भी शिक्षण, किसी भी शिक्षण संस्थान में, ठीक है, धर्म के नाम पर, धर्म के नाम पर एडमिशन लेने से कोई मना नहीं कर सकता। धर्म के नाम पर, धर्म के नाम पर, धर्म के नाम पर एडमिशन लेने से या धर्म के नाम पर दाखिला लेने से लेने से क्या नहीं किया जा सकता, मना नहीं किया जा सकता। क्या नहीं किया जा सकता, मना नहीं किया जा सकता। ठीक है, आपको ना प्यारे बच्चों, आप एडमिशन लेने जाते हो किसी भी राज्य द्वारा संचालित शिक्षण संस्थान में, तो राज्य आपको ये नहीं कहेगा कि आप है ना मतलब हिंदू हो तो एडमिशन ले सकते हो, या मुस्लिम हो तो एडमिशन ले सकते हो, सिख हो तो एडमिशन ले सकते हो, तो आप एडमिशन ले सकते हो प्यारे बच्चों। राज्य आपको क्या नहीं करेगा, मना नहीं करेगा। तो राज्य सरकार द्वारा संचालित किसी भी शिक्षण संस्थान में धर्म के नाम पर दाखिला लेने से क्या नहीं किया जा सकता, मना नहीं किया जा सकता। ये आर्टिकल तीस कहता है। तो आर्टिकल उनतीस और तीस किसका अधिकार है, संस्कृति का वह शिक्षा का अधिकार रहेगा। आर्टिकल तीस एक बात और कहता है प्यारे बच्चों, ये क्वेश्चन पूछा गया था, कोई भी धार्मिक स्थल अपना शिक्षण संस्थान चला सकता है। आप किसी धर्म से हो ना, कोई भी आप हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, आप, आप किसी भी धर्म से हो तो भी आप क्या चला सकते हो, अपना शिक्षण संस्थान चला सकते हो। आप किसी भी धर्म से हो ना तो भी आप अपना क्या चला सकते हो, शिक्षण संस्थान चला सकते हो, राज्य आपको रोकेगा नहीं। जैसे आर्टिकल हमने प्यारे बच्चों डिटेल में बिल्कुल बारीकी से पढ़ने चाहिए। आर्टिकल चौदह बताया था मैंने आपको, विधि के समक्ष सभी समान है। आर्टिकल पंद्रह बताया था, की जाति के आधार पर, रंग भेद के आधार पर किसी से भेदभाव नहीं किया जाएगा। आर्टिकल 16 बताया था अवसर की समानता थी। आर्टिकल 17 भी बताया था अस्पृश्यता का अंत था। आर्टिकल 18 भी बताया था उपाधियों का अंत था। फिर क्या था, समानता के बाद स्वतंत्रता का अधिकार था। 19 A B C D E F G तक बताया। ए अभिव्यक्ति व्यक्त करने की आज़ादी, बी बिना शस्त्र के कहीं भी जा सकते हो, सी संघ बना सकते हो, डी कहीं भी आगम आवगमन कर सकते हो, ई कहीं भी निवास कर सकते हो, एफ प्रॉपर्टी वाला रद्द कर दिया गया, जी रोज के कहीं पर भी रोजगार कर सकते हो, व्यवसाय कर सकते हो, ये 19 था। फिर हमने आर्टिकल 20 है ना, वो वो भी आपसे डिस्कस है किया था, वो किस से संबंधित था प्यारे बच्चों, वो सबसे इम्पोर्टेंट है, वो आपकी ना दो सिद्धि से संबंधित है हुआ करता था कि एक अपराध के लिए एक सजा मिलेगी, मतलब खुद के खिलाफ गवाही देने के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा, सजा तात्कालिक होगी। 21 था, 21 क्या था, 21 में ना जीवन जीने की स्वतंत्रता थी जो कभी रद्द नहीं की जा सकती। 21 ए, ए में 6 से लेकर 14 वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा थी। फिर है शोषण के विरुद्ध अधिकार था, 23 और 24 किसके विरुद्ध था, शोषण के विरुद्ध। 23 में बाल श्रम को दंडनीय अपराध घोषित किया गया। 24 में कहा गया कि 14 वर्ष से कम बच्चे को कोई कर, मतलब जोखिम भरा काम नहीं करवाया जाएगा। 25 से 28 धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार था। आप 25 में कोई भी मतलब धर्म अपना सकते हो, राज्य का कोई अपना धर्म नहीं है। 26 है ना, उस धर्म का आप संचालन कर सकते हो, संपत्ति इकट्ठा कर सकते हो। 27 उस संपत्ति पर टैक्स नहीं लगेगा, ठीक है, क्या नहीं लगेगा टैक्स। ऐसे ही प्यारे बच्चों ये सारी चीजें है ना आप याद कर सकते हो, कोई दिक्कत है नहीं है। बिल्कुल थोड़े से बारीकी से आप कंसेप्ट को समझोगे ना, 25 से 28 धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार की बात थी, 29 30 ये सारे के सारे 28 तक धार्मिक स्वतंत्रता है, 29 30 ये संस्कृति व शिक्षा का अधिकार है। ये चीजें याद हो जाएगी, एक से दो बार इस वीडियो को देखोगे ना तो बिल्कुल क्लियर क्रिस्टल कंसेप्ट आपके दिमाग में छप जाएगा। और प्यारे बच्चों पॉलिटी है ना हर एग्जाम में आती है, इतना इस बात का ध्यान रखना। अब है ना आर्टिकल है ना, ये क्या था प्यारे बच्चों 29 और 30। अब है ना 31 से नहीं पढ़ेंगे, सीधा 32 पर चलेंगे। 31 होता था प्यारे बच्चों संपत्ति का अधिकार, संपत्ति का क्या होता था, अधिकार होता था। किसका अधिकार होता था, संपत्ति का क्या होता था, अधिकार होता था। राइट टू प्रॉपर्टी, संपत्ति का क्या होता था, अधिकार होता था। इसे 1978 में ना 44वें संविधान संशोधन द्वारा, 1978 में 44वें संविधान संशोधन के द्वारा, 44वें संविधान संशोधन के द्वारा इसको क्या कर दिया गया है, हटा दिया गया है। क्या कर दिया गया है, इसको हटा दिया गया है। और आर्टिकल 300 ए के तहत, आर्टिकल 300 ए के तहत इसे कौन सा अधिकार बना दिया गया था, कानूनी अधिकार बना दिया गया। कौन सा अधिकार इसको बना दिया गया, कानूनी अधिकार बना दिया गया। क्योंकि पहले प्यारे बच्चों अगर ना संपत्ति का अधिकार अपना होता तो राज्य को कोई जमीन लेनी होती, ठीक है, ए, मतलब ए, रोड के न, जैसे फोर लाइन बन रही है तो आपका संपत्ति का अधिकार मौलिक अधिकार होता तो आप तो जमीन नहीं देते, कोई जबरन लेता तो सुप्रीम कोर्ट चले जाते। तो इसलिए इसको ऐसी घटना ना हो तो इसको कानूनी अधिकार बना दिया गया। तो इकतीस अब हम नहीं पढ़ेंगे, अब सीधा ना पहले सात होते थे अब छह है। अंतिम है प्यारे बच्चों आपका संवैधानिक उपचारों का अधिकार, संवैधानिक उपचारों का, संवैधानिक उपचारों का अधिकार क्या रहेगा, संवैधानिक उपचारों का अधिकार रहेगा, ठीक है। ये मतलब आप बत्तीस से लेकर पैंतीस तक है ना संवैधानिक उपचारों का अधिकार। जैसे आर्टिकल बत्तीस है ना, इसमें क्या होता है प्यारे बच्चों, सुप्रीम कोर्ट है ना, ये क्या जारी करती है, रिट जारी करती है। सुप्रीम कोर्ट जैसे हाई कोर्ट आर्टिकल दो सौ छब्बीस के तहत रिट जारी करेगी, तो सुप्रीम कोर्ट बत्तीस के तहत क्या जारी करती है, रिट जारी करती है। तो इसमें क्या होता है, पांच प्रकार की रिट होती है। थोड़ी देर बाद है ना पांचों रिट आपको बिल्कुल बेसिक से याद करवा दूंगा। बंदी प्रत्यक्षीकरण क्या होता है, परम आदेश क्या होता है, अधिकार परीक्षा क्या होता है, ठीक है, प्रतिषेध क्या होता है, ये सारी की सारी मैं आपको याद करवा दूंगा, टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है। तो आर्टिकल बत्तीस है ना। अब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने ना, डॉक्टर भीमराव भीमराव अंबेडकर ने, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने ना संविधान की इसे ना, इसे आर्टिकल बत्तीस को क्या कहा था, संविधान की आत्मा एवं हद्दे कहा था। संविधान की आत्मा एवं हद्दे कहा था, संविधान की आत्मा एवं हद्दे कहा था। इसे डॉक्टर भीमराव सब अंबेडकर ने संविधान की आत्मा एवं हद्दे कहा था। वैसे संविधान की आत्मा है ना, प्रस्तावना को भी मतलब सोल ऑफ Indian Constitution बोला जाता है। लेकिन अगर आए डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान की आत्मा किसे कहा था और हद्दे किसे कहा था, तो हार्ट एंड सोल किसे कहा था, तो आर्टिकल बत्तीस को डॉक्टर भीमराव, अगर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर से एक बार सवाल पूछा गया कि संविधान का कौन सा आर्टिकल की सबसे ज्यादा तारीफ करोगे या वो हटा दिया जाए तो सब कुछ शून्य है, तो आर्टिकल बत्तीस इसमें प्यारे बच्चों जो अफसर भी होते हैं ना वो भी क्या है, डरते हैं कि कहीं उनकी जॉब ना चले जाए। सुप्रीम कोर्ट इसमें क्या जारी करती है, रिट जारी करती है। अब वो रिटें पढ़ेंगे। रिट कितने प्रकार की होती है, पांच प्रकार की रिट होती है। रिट कितने प्रकार की होती है, पांच प्रकार की होती है। पांचों क्या पांचों पढ़ेंगे। पहली होती है बंदी प्रत्यक्षीकरण, बंदी प्रत्यक्षीकरण होती है। पहली कौन सी होती है, बंदी प्रत्यक्षीकरण होती है। इसमें ना किसी भी प्यारे बच्चों मतलब किसी भी जिसको बंदी बनाया गया है ना, तो बंदी को 24 घंटे के अंदर अंदर, 24 घंटे के, के अंदर अंदर, 24 घंटे के अंदर अंदर किसके सामने पेश करना होता है? न्यायाधीश के सामने पेश करना होता है। किसके सामने पेश करना होता है? न्यायाधीश के सामने पेश करना होता है। 24 घंटे के अंदर अंदर ना उसे किसके सामने पेश करना होता है? न्यायाधीश के सामने पेश करना होता है। यहाँ पर जज देखेगा कि उसको गिरफ्तार किया गया सही तरीके से किया गया है या इलीगल तरीके से उसको गिरफ्तार किया गया है। अगर इलीगल तरीके से गिरफ्तार किया गया है तो वो एक्शन है यहाँ पर, मतलब जिसने भी गिरफ्तार किया उस, उसके खिलाफ एक्शन ले सकता है, यानी उसने जेल में उससे मारपीट की है तो भी उसके खिलाफ है एक्शन लिया जा सकता है। कोई भी है ना, अगर सपोज करो क्राइम करने वाला अगर ना क्राइम को एक्सेप्ट कर लेना, उसके बाद उसके साथ गलत नहीं किया जाता तो बंदी प्रत्यक्षीकरण होता है, जो यानी प्रत्यक्ष करना, प्रत्यक्ष यानी 24 घंटे के अंदर अंदर उसको पेश करना। अब बात आती है परमादेश, परमादेश, ठीक है, परम आदेश यानी सुप्रीम ऑर्डर, परम आदेश यानी सबसे बड़ा आदेश आप मान सकते हो। ये प्यारे बच्चों अधिकारी के खिलाफ है जारी किया जाता है। इसमें ना सुप्रीम कोर्ट है ना अधिकारी के खिलाफ, इसमें मतलब एक अधिकारी का स्पेशल नाम नहीं है, बहुत से क्या आ जाते हैं अधिकारी के खिलाफ है ना परमादेश क्या किया जाता है, जारी किया जाता है। मतलब वो अधिकारी अगर अपने कर्तव्य से, अपने कर्तव्य से, अपने कर्तव्य, कर्तव्य से विमुख हो चुका है, विमुख हो चुका है, अपने कर्तव्य से विमुख हो चुका है, तो उसके खिलाफ है ना कौन जारी करता है? सुप्रीम कोर्ट है जारी करता है। सपोज करो प्यारे बच्चों, अ, मतलब है ना, सपोज करो मैं एसपी हूं और मेरे पास एक एरिया है कि इस एरिया का मेरे को, अ, निगरानी रखनी है और मैं ड्यूटी पर ही ना जाऊं बिना कोई रीजन बताए, तो ये ना सुप्रीम कोर्ट मेरे खिलाफ है जारी कर सकती है कि कोई भी अधिकारी होता है ना उसके खिलाफ जो अपने कर्तव्य से विमुख हो जाए उसके खिलाफ जारी करता है। तो ये पेपर में पूछा गया था प्यारे बच्चों, अधिकारी के खिलाफ है। एक होता है अधिकारी परीक्षा, ये क्या होता है, ये अधिकारी परीक्षा, एक अधिकार परीक्षा होता है, ठीक है। क्या होता है? अधिकार, अधिकार परीक्षा। क्या होता है प्यारे बच्चों? अधिकार परीक्षा होता है। ये भी सुप्रीम कोर्ट है ना अधिकारी के खिलाफ जारी करता है। दोनों है ना ये अधिकारी के, के क्या होते हैं प्यारे बच्चों, खिलाफ है जारी होते हैं। दोनों में क्या है, थोड़ा थोड़ा अंतर है। दोनों सुप्रीम कोर्ट है ना अधिकारी के खिलाफ जारी करता है, दोनों में थोड़ा थोड़ा क्या रहेगा, अंतर रहेगा। दोनों में थोड़ा थोड़ा क्या रहेगा, अंतर रहेगा। अंतर क्या है, ये अधिकार परीक्षा है ना, ये भी सुप्रीम कोर्ट है ना अधिकारी के क्या जारी करेगा, खिलाफ है जारी करेगा। इसमें आप कहोगे सर अधिकारी के खिलाफ तो जारी कर दिया, लेकिन इसमें अंतर क्या रहेगा, इसमें क्या रहेगा, अंतर क्या रहेगा। तो इसमें अंतर क्या रहेगा, अभी कोई अधिकारी है प्यारे बच्चों जिसका उसका एरिया, सपोज करो आप है ना मतलब सब इंस्पेक्टर लग गए, तो आपका एरिया तो है एक, मतलब आपका एरिया है, एक एरिया सौंप दिया गया कि आपके एरिया में दस गांव आते हैं, तो दस गांव है ना उसको छोड़कर ग्यारहवां और सब इंस्पेक्टर का एरिया था, आपने ग्यारहवें गांव में जाकर किसी केस की जांच की, तो सुप्रीम कोर्ट पूछेगा कि आप किस अधिकार से अन्य अधिकारी के अधिकार क्षेत्र में गए, तो आपका कोई अधिकार, प्यारे बच्चों ये क्यों जारी किया जाता है, इसमें चांस होता है पार्शियलिटी का चांस होता है। अपना एरिया तो हमारी सपोज करो ए, मतलब मैं सब इंस्पेक्टर हूं, मेरे ग्यारहवें, मेरे को एरिया दस दिए गए हैं, ग्यारहवें एरिया के इंसान के साथ मेरी बनती नहीं है, तो मैं उसके खिलाफ एक्शन लेता हूं, तो सुप्रीम कोर्ट पूछेगी भाई तेरे को ये अधिकार किसने दिया था, वो और किसी का एरिया, तू अपने एरिया से बाहर नहीं जा सकता। तो ये मतलब है ना हर किसी को Fundamental Rights है, मौलिक अधिकार है, तो वो आ, सुप्रीम कोर्ट जा सकता है कि उस आ, सब इंस्पेक्टर का एरिया नहीं था, वो भी फिर भी मेरे खिलाफ है आया है, तो बाद में ना मतलब हो सकता है कि पहले वार्निंग दे और वर्दी से भी हाथ धोना पड़ सकता है। तो ये अधिकारियों को भी डर सताता है, अदरवाइज तो कोई चौबीस घंटे में बंदी को पेश ही ना करता और कोई अधिकारी ड्यूटी भी ना जाता और कोई अधिकारी अपने एरिया से बाहर चला जाता। तो ये रिटें होती है। एक पूछा जाता है प्यारे बच्चों, प्रतिषेध होता है। क्या होता है? प्रतिषेध, प्रो, प्रोविजन जिसे आप बोलते हो प्रतिषेध, क्या बोलते हो? प्रति प्रतिषेध होता है, ठीक है, यानी प्रतिषेध किसी को रोकना। प्रतिषेध का अर्थ होता है प्यारे बच्चों किसी को रोकना या किसी पर क्या लगाना, रोक लगाना। क्या लगाना? रोक लगाना। ये भी प्यारे बच्चों सुप्रीम कोर्ट है ना, वो निचली अदालतों को, निचली अदालतों को, निचली अदालतों को क्या करता है, निचली अदालतों को जारी करता है। सुप्रीम कोर्ट है ना, ये निचली अदालतों को क्या करेगा, जारी करेगा। सुप्रीम कोर्ट किसको जारी करेगा? निचली अदालतों को जारी करेगा। अब थोड़ा सा एक एग्जांपल देता हूं, ठीक है। अब प्यारे बच्चों कोई केस था, कोई केस ऐसा केस था जिसको देखना किसको था, सुप्रीम कोर्ट को देखना था। किसको देखना था? सुप्रीम कोर्ट को देखना था, ठीक है। कोई ऐसा मौलिक अधिकार का कोई केस था या कोई इंपॉर्टेंट केस था जो जाना कहां पर था, सुप्रीम कोर्ट में जाना था, और उसके ना डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है ना उसकी जांच कर रही है या हाई कोर्ट उसकी जांच कर रही है, तो उसकी जांच पर सुप्रीम कोर्ट क्या लगा सकती है, रोक लगा सकती है। बोला यार ये आपका केस ही नहीं है, बेफालतू की आप इस केस में क्यों पड़ रहे हो, ठीक है। तो ये ना सुप्रीम कोर्ट निचली अदालतों को जारी करता है। सुप्रीम कोर्ट सबसे बड़ा, उसके नीचे हाई कोर्ट हो या डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हो या सेशन कोर्ट हो या मतलब कोई भी कोर्ट हो, तो वो क्या है, सबसे नीचे रहेंगे। तो सुप्रीम कोर्ट है ना निचली अदालतों में सारी आ जाएंगी। आप कहोगे निचली अदालतों में हाई कोर्ट, हाई कोर्ट भी सुप्रीम कोर्ट से तो निचली अदालत है, इसमें कोई दो राय नहीं है, कोई अतिशयोक्ति नहीं है। तो सुप्रीम कोर्ट है ना निचली अदालतों को जारी करेगा कि कोई भी है ना मतलब मतलब केस है ना आपसे मतलब आप सीधा पेंडिंग केस है, ये भी कह सकता है पेंडिंग केस को आप सीधा सुप्रीम कोर्ट पे भेजो, यानी जितने भी लंबित केस है उसको सुप्रीम कोर्ट में भेजो। आपको ना मतलब वो सुप्रीम कोर्ट के केस है तो आप बेफिजूल का टाइम क्यों व्यर्थ कर रहे हो। तो ये ना प्रतिषेध है ना, उन पर प्रतिषेध उन पर रोक लगाती है कि आप क्यों जांच कर रहे हो, ये डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट का केस है। तो निचली अदालतों के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट रिट जारी करती है कि आप है ना मतलब इस केस को ना देखें, ये केस है ना सुप्रीम कोर्ट का केस है रहेगा। ये पेपर में पूछा जाता है प्यारे बच्चों, निचली अदालतों के खिलाफ सुनाई करने पर रोक लगाई है जो सुनाई करने का सोच रही थी। सीधी सी बात शब्दों में कह सकता हूं, ये निचली अदालतों के खिलाफ जारी होता है जो निचली अदालतें हैं ना किसी केस की जाने मतलब जांच करने का सोच रही थी। अंतिम है प्यारे बच्चों उत्प्रेक्षण। क्या होता है? उत उत्प्रेषण, ठीक है, क्या रहेगा? उत्प्रेषण रहेगा। ये क्या होता है प्यारे बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पांचवी प्रकार की रिट होती है, ठीक है। पहली रिट क्या होती थी? बंदी प्रत्यक्षीकरण। बंदी को ना 24 घंटे के अंदर अंदर हमारे सामने प्रत्यक्ष प्रत्यक्षीकरण यानी 24 घंटे के अंदर अंदर हमारे सामने पेश किया जाए। और दूसरी क्या थी? परमादेश अधिकारी के खिलाफ जारी होती है जो अपने ड्यूटी से विमुख हो गया हो। तीसरा होता है अधिकार परीक्षा, ये भी अधिकारी के खिलाफ होती है कि आप किस अधिकार से अन्य के अधिकार क्षेत्र में गए हो। चौथी होती है प्रतिषेध, ये किसके खिलाफ होती है? सुप्रीम कोर्ट है निचली अदालतों के खिलाफ जारी करती है, जो केस की अन्य सुनवाई के सुप्रीम कोर्ट के केस था लेकिन वो केस की सुनवाई का विचार कर रहे थे। उत्प्रेक्षण है ना, ये भी सुप्रीम कोर्ट प्यारे बच्चों निचली अदालतों के खिलाफ, निचली अदालतों के खिलाफ जारी करता है, निचली अदालतों के खिलाफ क्या करेगा? जारी करेगा। निचली अदालतों के खिलाफ क्या करेगा? जारी करेगा। कौन जारी करेगा? सुप्रीम कोर्ट है ना, निचली अदालतों के खिलाफ क्या करेगा? जारी करेगा। इसमें क्या होता है प्यारे बच्चों, इसमें भी कोई पंगा नहीं है, इसमें एक सिंपल सी सोचने की बात होती है कि उसमें ना उत्प्रेक्षण है ना, ये थोड़ा सा प्रतिषेध के खिलाफ है, उसमें तो वो अदालत है ना केस को सोल्व करने का सोच रही थी, और इसमें क्या होता है प्यारे बच्चों, उत्प्रेक्षण में निचली अदालत, निचली अदालत है ना वो क्या है, सुनाई कर चुकी है, सुप्रीम कोर्ट के केस की सुनाई कर चुकी है। क्या कर चुकी है? सुनाई कर चुकी है। और क्या सुना चुकी है? फैसला सुना चुकी है, फैसला सुना चुकी है। तो सुप्रीम कोर्ट है ना इस फैसले को क्या कर सकता है? डायरेक्ट रद्द कर सकता है। अब कोई चीज है प्यारे बच्चों वो मेरे मतलब मेरे अधिकार क्षेत्र में नहीं आती, या मैं उसके मतलब अगर सपोज करो कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट और हाई कोर्ट ने अगर मतलब सुप्रीम कोर्ट के फैसले को चुनौती यानी अपने लेवल पर सुलझाया है, तो हो सकता है ना वो अपने बंदे को फायदा पहुंचा रहे हो, तो सुप्रीम कोर्ट है ना अगर उन्होंने डिस्ट्रिक्ट कोर्ट और हाई कोर्ट ने फैसला सुना भी दिया तो उस फैसले को क्या कर सकती है, रद्द कर सकती है। देखो दोनों में अधिकार परीक्षा वो अलग होता है, किस अधिकार से गए, ये अधिकारी के खिलाफ था, प्रतिषेध है ना, तो सुप्रीम कोर्ट है ना निचली अदालतों के खिलाफ जारी करती है और कहती है कि आप जिस केस की सुनाई की सोच रहे हो ना, तो सुनाई का इसमें तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हाई कोर्ट सुनाई की सोच रही थी, सुनाई की नहीं थी या उसका फैसला दिया नहीं था, सोच रही थी, तो सुप्रीम कोर्ट ने खिलाफ जारी कर दी, बोला इसको ना मेरे पास भेज दो, आपके पास कोई राइट है नहीं है। और इसमें क्या होता है, उत्प्रेक्षण में ना निचली कोर्ट ने ना मतलब फैसला सुना भी दिया, जांच भी कर ली, फैसला सुना दिया, तो सुप्रीम कोर्ट कहेगा कि आपने किस आधार पर फैसला सुनाया, आपके फैसले को मैं रद्द करती हूं। तो ये पांच प्रकार की रिटें होती है। उम्मीद करता हूं पांचों रिटें आपको याद हो गई हो। अधिकार सबसे पहले क्या होता है, बंदी प्रत्यक्षीकरण, 24 घंटे के अंदर अंदर कैदी को न्यायाधीश के सामने पेश किया जाए, ठीक है। परमादेश मतलब सुप्रीम कोर्ट उस अधिकारी के खिलाफ जारी करती है जो अपने कर्तव्य से विमुख हो चुका हो, बोला तू ड्यूटी क्यों नहीं करता। अधिकार परीक्षा अगर किसी, ये भी अधिकारी के खिलाफ होती है कि वो अपने अधिकार क्षेत्र से बाहर जाकर केस को सोल्व करता है, बोला किस अधिकार के साथ तू गया भाई। प्रतिषेध होता है सुप्रीम कोर्ट निचली अदालत, जो निचली अदालत है ना किसी केस की सुनाई का सोच रही थी, बोला तेरे को कोई हक नहीं है, तू क्यों सोच रही है, तेरे तू सीधा मेरे पास भेज दे। और उत्प्रेक्षण में क्या होता है, वो निचली अदालत है ना कोई सुनाई करके फैसला सुना चुकी होती है तो सुप्रीम कोर्ट उसको रद्द कर सकती है। I think ये पांचों चीजें आपको समझ आ गई होगी, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा ज्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है रहेगा। आर्टिकल 32 था, अब 33, 34, 35 उतने इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन इंपॉर्टेंट नहीं है थोड़ा सा, फिर गुरुजी थोड़ा सा तो बता दो इंपॉर्टेंट है, तो 12 से 35 क्यों पढ़ते हैं, इंपॉर्टेंट 32 तक याद कर लेना, 33, 34, 35, ऐसा नहीं है कि आपको हमें बताएंगे नहीं, तो बता देंगे, कोई ऐसी बात नहीं है। लेकिन ना प्यारे बच्चों इसमें ना क्या होता है, इनसे आज तक क्वेश्चन है नहीं आता है, बिल्कुल भी क्वेश्चन है इससे नहीं आता है। 33 है ना, एक बार ये क्या होता है प्यारे बच्चों, इसमें ना मतलब जैसे हमारी आर्मी होती है, जैसे हमारी खुफिया एजेंसी होती है, वो क्या कर सकती है प्यारे बच्चों, अगर किसी को बंदी बना लेना, किसी पर देशद्रोह का मुकदमा होता है, तो उस कंडीशन में हमारे मौलिक अधिकार सस्पेंड हो जाएंगे। अब कोई प्यारे बच्चों जैसे राह है, राह ने किसी को संदिग्ध को अगर पकड़ा है तो राह में ऐसे बंदे नहीं लगे होते, उसने पकड़ा है तो सही पकड़ा होगा, वो आप पर थर्ड डिग्री प्रयोग कर सकते हैं। तो आप कह दो कि मेरे मौलिक अधिकार का हनन हो रहा है, तो आपने ऐसा क्राइम किया ही क्यों जिसके कारण आपको राह ने पकड़ा, तो संसद को यह शक्ति प्रदान करती है, ठीक है। आर्टिकल 33 है ना, ये किसको अधिक शक्ति प्रदान करती है, संसद को शक्ति प्रदान करती है। संसद को क्या करती है? शक्ति प्रदान करती है कि जो मामले हैं ना, यानी इसमें बता देती है वह स्वतंत्र बलों पर, अर्धसैनिक बलों पर, खुफिया एजेंसी पर, स्वतंत्र बलों पर, स्वतंत्र बलों पर, अर्धसैनिक बलों पर, अर्ध, इसमें पुलिस नहीं है, ये अर्धसैनिक बलों पर या खुफिया, खुफिया जैसे ये मतलब आपकी जितनी भी राह वगैरह है, खुफिया एजेंसी, ठीक है, इस पर इनको ना स्वतंत्र प्रदान, स्वतंत्रता प्रदान करती है। इससे हमारे मौलिक अधिकार है ना वो सस्पेंड हो जाते हैं। एजेंसी के सदस्यों के संबंध में है और मौलिक अधिकार प्रतिबंधित करेगा, एजेंसी के सदस्यों से संबंधित है और इससे ना मौलिक अधिकार क्या हो जाएंगे, प्रतिबंधित हो जाएंगे। मौलिक अधिकार क्या हो जाएंगे, प्रतिबंधित हो जाएंगे। अब आप कहोगे सर ये कैसा है? सपोज करो प्यारे बच्चों कि कोई इंसान था, उसने ना मतलब वो पाकिस्तान का जासूस था, रहता भारत में था पाकिस्तान, उसे बहुत ज़्यादा रुपए देता था और उसको ना किसी राह ने गिरफ्तार कर लिया, उस पर राह थर्ड डिग्री यूज करेगा। अब वो कहेगा कि आप मेरे पर थर्ड डिग्री यूज नहीं कर सकते, ये तो मेरा मौलिक अधिकार है, ठीक है, हम किसी को मतलब प्रताड़ित नहीं कर सकते। तो है ना संसद को ये शक्ति प्रदान है कि जो खुफिया एजेंसी है, स्वतंत्र बल है, अर्धसैनिक बल है, ये किसी को गिरफ्तार करते हैं हीनियस क्राइम के लिए, तो उससे ना उस व्यक्ति को जिसको गिरफ्तार किया गया है उसके मौलिक अधिकार क्या हो जाएंगे, प्रतिबंधित हो जाएंगे। ये किसके पास पावर है, संसद के पास है पावर रहेगी। ये पेपर में ना प्यारे बच्चों ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा बार पेपर में पूछा जाने वाला क्वेश्चन रहेगा, इसलिए आपको करवाना ना मेरी जिम्मेवारी हो जाती है। तो मैं आपसे कहूंगा अच्छे लेवल की तैयारी कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। एग्जाम कभी भी हो वो मैटर नहीं करता, लेकिन जिस दिन एग्जाम का रिजल्ट आएगा उस दिन आपका नाम आना जरूरी है। आर्टिकल चौंतीस ये पूछा जाता है, जब किसी क्षेत्र में सेना ने, जैसे मैं बताता हूं प्यारे बच्चों, जब कभी आपातकाल लग जाए, एक सेकंड प्यारे बच्चों, जब क्या लग जाए, कभी आपातकाल लग जाए, जब कभी आपातकाल लग जाए ना, तो उस कंडीशन में क्या होता है, उस कंडीशन में मौलिक अधिकार सस्पेंड हो जाते हैं। जब किसी क्षेत्र में सेना आपातकाल लग जाए, अब सपोज करो जब किसी क्षेत्र में, जब किसी क्षेत्र में, किसी क्षेत्र में क्या लग जाए, क्षेत्र में आपातकाल, आपातकाल या सैन्य इमरजेंसी लग जाए, सैन्य इमरजेंसी लग जाए। अब सपोज करो किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लग गया, तो राष्ट्रपति शासन में तो क्या होता है कि मतलब सारा का सारा है ना प्रधानमंत्री वगैरह की, यानी राज्य में राष्ट्रपति शासन लगता है तो मुख्यमंत्री की कोई वैल्यू नहीं होती, राज्यपाल एजेंट के रूप में काम करता है। ये समझाने का तरीका है, बस समझो। जब किसी क्षेत्र में सैन्य आपातकाल लग जाए तो उस कंडीशन में जो हमारे मौलिक अधिकार है ना, मौलिक अधिकार है वो क्या हो जाएंगे, अपने आप सस्पेंड हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे, इसमें केवल ये याद रख लेना, आर्टिकल बीस और इक्कीस है ना, ये सस्पेंड नहीं होगा कभी भी।
एक दोष सिद्धि का अधिकार कभी सस्पेंड नहीं होगा। जैसे एक अपराध के लिए एक सजा मिलेगी, सजा आ, मतलब तात्कालिक होगी और आपको खुद के खिलाफ गवाही देने के लिए क्या नहीं किया जाएगा, बाध्य नहीं किया जाएगा। बाकी हमारे जितने भी मौलिक अधिकार हैं ना वो आर्टिकल चौंतीस के तहत क्या कर दिए जाएंगे, सस्पेंड किए जाएंगे। आर्टिकल चौंतीस के तहत है ना वो क्या कर दिए जाएंगे, सस्पेंड कर दिए जाएंगे। ये याद कर लेना, आर्टिकल चौंतीस के तहत है ना वो क्या कर दिए जाएंगे, सस्पेंड किए जाएंगे। जब किसी भी क्षेत्र में आपातकाल लगता है ना तो हमारे मौलिक अधिकार है ना उसको क्या कर दिया जाएगा, सस्पेंड कर दिया जाएगा। आर्टिकल पैंतीस, आर्टिकल पैंतीस है ना पहले होता था पैंतीस ए आप पढ़ते थे, इसमें ना जम्मू कश्मीर से संबंधित था। किससे संबंधित था? जम्मू एंड कश्मीर से संबंधित था। अब इस आर्टिकल पैंतीस को भी क्या कर दिया गया है, हटा दिया गया है। आर्टिकल पैंतीस को भी हटा दिया गया है, ठीक है। आर्टिकल पैंतीस और तीन सौ सत्तर को, जिसमें ना इसने जम्मू कश्मीर को क्या दे रखा था, एक विशेष राज्य का दर्जा दे रखा था। अब जम्मू कश्मीर राज्य है ही नहीं, इसे यूटी बना दिया गया। तो ये ना आर्टिकल पैंतीस को भी, पैंतीस ए को भी हटा दिया गया। पैंतीस ए और आर्टिकल तीन सौ सत्तर है ना काफी क्या रहता है, चर्चा में रहता है, तो इसको क्या कर दिया गया है, हटा दिया गया। तो ये प्यारे बच्चों जितने भी मैंने आपको पढ़ाए हैं ना ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएंगे और इतनी गारंटी के साथ कहता हूँ यहाँ से क्वेश्चन है जरूर आएंगे। मौलिक अधिकार है ना, अगर आप सीखना चाहो तो बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है प्यारे बच्चों, एक सेकंड में आप सीख सकते हो। एक सेकंड का मतलब है एक एक्ट में एक सेकंड से ज़्यादा आप रिवीजन करोगे ना ज़्यादा से ज़्यादा, तो हाँ साथ में ना आप प्रीवियस ईयर की बुक लेकर देखो और उसमें ना देखो मौलिक अधिकार से क्वेश्चन कितने आए हैं और मौलिक अधिकार से कोई भी क्वेश्चन इस टॉपिक से बाहर जाए तो मेरे को बताना। मैं खुद पे कभी है ना मतलब किसी भी प्रकार का घमंड नहीं करता। आप देख सकते हो, आप पहले है ना देखना इस चीज को, आप गौर करना कि वास्तव में क्या ये मतलब जो सिलेबस मैं आपको करवा रहा हूँ, ठीक है, और उससे अगर कोई क्वेश्चन आ रहा है तो वो आपका हल हो रहा है या नहीं हो रहा है। और इसके साथ साथ आपको ना बुकें जरूर पढ़नी है, जब तक आप बुक नहीं पढ़ोगे ना प्यारे बच्चों तो सिलेक्शन नहीं हो सकता, ये गारंटी है। अब मैं सारी चीजें आपको याद भी करवा दूंगा। और प्यारे बच्चों धुरीना पर ना मतलब धुरीना पर जो हमारा कोर्स चला हुआ है सीईटी का, जो है मतलब उसमें ना आज के लिए जैसे आप है ना आठ सौ निन्यानवे में लाइव और रिकॉर्डेड है ना सीईटी का पाँच सौ उनचास में ले सकते हो। बाईस टीचर की टीम रहेगी। कॉन्टैक्ट नंबर है चौहत्तर नौ सौ अठहत्तर four double zero four seven पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो मौलिक अधिकार मैंने आपको बताया, ये स्क्रीनशॉट ले लेना। मौलिक अधिकार मैंने बताए हैं प्यारे बच्चों, मौलिक अधिकार है ना, इसकी सबसे पहले मांग उन्नीस सौ पच्चीस में श्रीमती एनी बेसेंट ने कॉमनवेल्थ ऑफ इंडिया में उठाई और मौलिक अधिकारों को लिखने का प्रयास है ना सबसे पहले मोती लाल नेहरू ने नेहरू रिपोर्ट में किया। और मौलिक अधिकारों का प्रारूप पंडित जवाहर लाल नेहरू ने मौलिक अधिकारों का क्या तैयार किया था? प्रारूप तैयार किया था। और 1931 को कांग्रेस के कराची अधिवेशन में इनकी कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र में शामिल किया। सरदार वल्लभ भाई जी पटेल ने इनकी क्या उठाई थी, मतलब कराची अधिवेशन के दौरान अध्यक्ष होते थे। और फिर जो सलाहकार समिति है ना, उसने मौलिक अधिकारों पर सबसे ज़्यादा क्या किया था, काम किया था। इसके अध्यक्ष भी कौन होते थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल जी। सरदार वल्लभ वल्लभ भाई भाई पटेल जी इसके क्या होते थे? अध्यक्ष होते थे। तो ये चीजें याद करनी है। मौलिक अधिकार 12 से 35 तक रहेंगे। ये हमने कहाँ से लिए थे? अमेरिका से लिए थे। कहाँ से लिए थे? अमेरिका से। संविधान के भाग किसमें है? भाग तीन में। और इसे ब्रिटेन के एक जॉर्ज किंग राजा होता था, और उसने सबसे पहले मौलिक अधिकार सामंतवादी व्यवस्था के खिलाफ ब्रिटेन में लागू किए थे, तो उसे मैग्ना कार्टा कहा गया। इसलिए संविधान का मैग्ना कार्टा संविधान के भाग तीन को कहा जाता है। बारह से पैंतीस तक है। बारह और तेरह राज्य के मौलिक अधिकार है। चौदह से अठारह तक समानता का अधिकार है। और फिर उन्नीस से बाईस तक स्वतंत्रता का अधिकार है। और तेईस और चौबीस से मतलब शोषण के विरुद्ध अधिकार है। पच्चीस से अट्ठाईस से धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है। उनतीस और तीस से संस्कृति एवं शिक्षा का अधिकार है। आर्टिकल इकतीस संपत्ति का अधिकार था, उसे उन्नीस सौ अठहत्तर में चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ अठहत्तर में उनको क्या कर दिया गया था, हटा दिया गया था। आर्टिकल बत्तीस से लेकर पैंतीस संवैधानिक उपचारों का अधिकार है, जिसे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान की क्या कहा था, हार्ट एंड सोल कहा था। संविधान की क्या कहा था, आत्मा एवं हृदय। किसने कहा था? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने आर्टिकल बत्तीस को कहा था। इसमें रिटें जारी होती है, सुप्रीम कोर्ट जारी करती है। पांच प्रकार की बंदी प्रत्यक्षीकरण हो गई कि बंदी को 24 घंटे के अंदर अंदर न्यायाधीश के सामने पेश किया जाए, ठीक है। परामर्श को उस अधिकारी के खिलाफ है जो ड्यूटी से विमुख हो गया है। अधिकार परीक्षा अधिकारी के खिलाफ है, वो कहीं और जाकर है ना, मतलब इसकी जांच नहीं कर सकता, अपने एरिया में ही जांच करेगा। और उत्प्रेक्षण होता है कि सुप्रीम कोर्ट निचली अदालतों को जारी करता है जो औरों की सुनवाई का, केस की सुनवाई का सोच रही थी, जो उसके हद में नहीं था, सुप्रीम कोर्ट को केस था। और अंतिम में ना क्या होता है प्यारे बच्चों, अंतिम रिट है ना, वो भी एग्जाम में कभी कभार पूछ ली जाती है, एक प्रतिषेध होती है, ठीक है। उसमें ना रोक, रोक निचली अदालतों पर सुप्रीम कोर्ट रोक लगाती है। क्या लगाती है? रोक लगाती है। और एक एग्जाम में ना आपसे पूछा जाता है उत्प्रेक्षण, उत्प्रेक्षण में ना निचली अदालतों ने अगर कोई फैसला सुना दिया है ना तो उसको रद्द कर सकती है। कौन? सुप्रीम कोर्ट रद्द कर सकती है। और आर्टिकल तैंतीस है ना, संसद के पास पावर है। सैनिक, अर्धसैनिक और सशस्त्र बलों ने ना मतलब किसी को गिरफ्तार किया तो उसके मौलिक अधिकार का हनन कर लिया जाएगा क्योंकि उसने हीनियस क्राइम किया है। और चौंतीस है ना, इसमें क्या होता है कि मतलब जब भी आपातकाल लगता है ना देश में या किसी राज्य में तो नागरिकों के मौलिक अधिकार अपने आप छीन लिए जाते हैं, बीस और इक्कीस को छोड़कर। आर्टिकल पैंतीस है ना, ये किसका था? आर्टिकल पैंतीस है ना, ये जम्मू कश्मीर से संबंधित था, इसको क्या कर दिया गया है, हटा दिया गया है। तो बारह से पैंतीस तक चीज़ों को आपने याद कर लिया। उम्मीद करता हूँ ये लेक्चर समझ आ गया होगा। अब तीनों के तीनों पार्ट मैंने आपको मेरी तरीके से बेस्ट करवा दिए हैं। तो उम्मीद करता हूँ आज का लेक्चर आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो सेशन को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि जब तक आप चैनल सब्सक्राइब नहीं करेंगे ना तो टीचर का हौसला नहीं बढ़ेगा। तो आज के लिए इतना ही है, कल आपसे दोबारा रूबरू होंगे। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपना और अपनों का ध्यान रखिए। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, लव you all.